हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Secret Chef Kitchen में। आज यहाँ पर हम एक ऐसा स्नैक्स बनाने जा रहे हैं जो शायद आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। आपने मठरियाँ तो बहुत खाई होंगी लेकिन pyaz ki mathri नहीं खाई होगी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया है प्याज और हरी मिर्च। यहाँ मैंने छोटी प्याज ली है, ये मैंने चार प्याज लिए हैं और यहाँ दस से बारह मिर्च लिए हैं हरी मिर्च। तो इनको हम बारीक कट कर लेंगे और ये बहुत ही बारीक आपको प्याज काटनी है और हरी मिर्च भी आपको बहुत ही बारीक बारीक कट करना है। अब यहाँ पर मैं लूँगी maida. यहाँ पर मैंने 2 कप maida ली है। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी सबसे पहले मोयन, यानी कि आप कोई भी वेजिटेबल oil ले लें और इसको हम बीच में थोड़ा सा गड्ढा करेंगे और फिर डालेंगे यहाँ पर नमक। नमक आप अपने स्वादानुसार डाल दें। और यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा मोयन और मोयन को हम अच्छे से अब मिक्स करेंगे। मोयन आपको इतना डालना है कि आपकी जो maida है वो मुट्ठी ऐसे बन जाए तो समझिए आपका जो मोयन है वो एकदम सही है। और अगर ये नहीं बन रहा है लड्डू जैसा तो आपका मोयन कम है। यहाँ पर आप थोड़ा सा oil और ऐड कर लें। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाली है हरी मिर्च और अब यहाँ पर प्याज भी ऐड कर लेंगे। और अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे maida में। अभी यहाँ पर हम पानी नहीं डालेंगे, सिर्फ प्याज को ही इसमें अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि प्याज पानी छोड़ती है। तो जब ये आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए, जितना पानी की ज़रूरत पड़ेगी हम उतना थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर इसमें अच्छे से आटे की तरह गूंथ लेंगे। और इसे थोड़ा सा टाइट ही रखना है क्योंकि ये बाद में अपने आप लूज़ होने लगता है आटा थोड़ा सा। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी करके डाला है। अभी मुझे थोड़े से पानी की और ज़रूरत है तो मैं बस हल्का सा पानी डाल के इसको अच्छे से मल लेंगे हम। तो यहाँ मेरा mathri का आटा तैयार है। अब मैं थोड़ा सा डालूंगी एक चम्मच oil ऊपर से और इसको चारों तरफ लगाकर इसको अच्छे से ढककर हम रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और साइड में अब गैस ऑन करेंगे और यहाँ रखेंगे एक पैन। पैन में डालेंगे हम oil. Oil थोड़ा सा ज़्यादा डाल लें क्योंकि हमें mathri इसमें फ्राई करनी है। अभी तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे, तब तक हम बनाएंगे मठरियाँ। तो यहाँ आटे को बहुत ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रखना है क्योंकि फिर आटा गीला हो जाएगा और मठरियाँ नहीं बनेंगी। तो अब देखिए हम इसमें से एक लोई लेंगे पेड़े के आकार की और उसे आप हाथ से गोल गोल कर लें और इसको हम रख देंगे बोल को साइड में। और यहाँ पर हम एक बेलन की मदद से इसको हल्के हाथ से बेलेंगे। तो यहाँ हमें बहुत हल्के हाथ से बेलना है mathri को। तो यहाँ देखिए मैंने ये इसको इस तरीके से एकदम राउंड शेप में बेल लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं लूँगी एक फॉर्क। फॉर्क से हमें इसमें होल करने हैं, यानी कि छोटे-छोटे दोनों साइड से छेद कर देने हैं।
तो यहाँ पर आपकी जो मठरी है वो बनकर ऐसे तैयार हो जाएगी। उसके बाद बस हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पर आपको सारी मठरियाँ इसी तरीके से बेलनी है और साथ ही साथ इनको सेकते हुए जाना है। तो यहाँ पर ये मठरियाँ मेरी तैयार हैं बिलकर। अब मेरा जो तेल है वो भी गर्म हो चुका है अच्छे से। अब उसकी जो फ्लेम है वो हम मीडियम कर देंगे और बहुत ही ध्यान से हम धीरे धीरे मठरी को गरम तेल में छोड़ देंगे और फ्लेम को हम लो से मीडियम की तरफ ही रखेंगे। इसको तेज़ आंच पर नहीं सेकना है, इसको हमें धीमी आंच पर ही सेकना है और इसे हम बीच-बीच में पलटते रहेंगे। जब एक साइड से सिक जाए तो दूसरी तरफ पलट देना है और इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। तो यहाँ पर देखिए मठरियों का कलर चेंज हो रहा है, मठरियाँ मेरी सिक चुकी हैं। फिर आप एक प्लेट में इसको निकाल सकते हैं और ये खाने में बहुत ही गजब लगती हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना। जब आप ट्राई करेंगे तो आप खुद मुझे बताएंगे कि आपको ये मठरियाँ कैसी लगी। आप इन्हें शाम को चाय के साथ या आप अचार के साथ इसे खा सकते हैं या आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो साथ में ले जा सकते हैं। तो ये एक बहुत ही शानदार स्नैक्स है, बहुत ही टेस्टी है। मैं इसकी जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ देखिए मेरी सारी मठरियाँ सिक कर एकदम तैयार हैं और ये मेरे घर में तो सभी को बहुत पसंद आती है। तो देखिए यहाँ पर ये कितनी अच्छी बनी है मेरी मठरियाँ। तो आप घर पे अब कभी भी बना सकते हैं और इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं 10 से 12 दिन के लिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको समय से मेरी रेसिपी मिलती रहे। Thank you for watching.